ओम स्रीगनी साइनम दोस्तो एश्क्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 24 अक्टूबर मंगलवार के रासी फल के बारे में कि हदिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी इने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपनी दिन चरिया में और भेतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ संबंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और सम्मान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविदियों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंदरित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उपलब्दियों का निर्माण कर रहा है जो की भविस्य में आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो अपनी योजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुने उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महतपउन कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिससे आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपनी पृतिभाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिंचरिया वेकारे प्रणाली पर ध्यान केंद्रित रखें दोस्तो रिष्टेदारों का घर में आज आगमन होगा आपसी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आएगा साथ ही किसी परिवारिक व्यक्ति की किसी भेतरीन उपलब्दी पर घर में आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज वरिष्ट तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्शन वे सैयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा व्यर्थ की बाहरी गतिविदियों में समय नष्ट आप ना करें नकारात्मक प्रवर्ती के लोगों से दूरी बना कर रखें वे आपको आपके लक्षे से भटका सकते हैं और किसी प्रकार का आर्थिक लुकसान और मान हानी की भी आज संभाव ना है वे ध्यारती अपनी पढ़ाही के प्रती और अधिक ध्यान के इंद्रित रखें आज खर्चों की बहुत अधिकता रहेगी इससे आर्थिक इस्तिती डगमगा सकती है इसलिए बजट बना कर चलना जरूरी है कभी कभी आपका एहम और क्रोध पूर्ण श्वयभाव परिस्तितियों को दूसित कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तो साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रकार का विचार विमर्ज करने से उचित हल प्राप्त हो सकता है घर के बड़े बुजर्गों की देखवाल में भी समय व्यतित करना आवशक है भूमी संबंदित कारों को लेकर कागजातों में कोई दिक्कत आ समजदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों अपनी बजट को ध्यान में रखकर आप खर्च करें कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मसला उठने से हलकी फुलकी नोक जोक हो सकती है विवेक और समझदारी से आप काम लें तो भैतर होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लवलाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तों परिवार के साथ मनुरंजन संबंदित कारों में समय आज व्यतीत होगा प्रेम संबंदों में भी नजदी की आएंगी आपकी व्यस् और मौज मस्ती में आज समय व्यतीत होगा प्रेम संबंदों को भी परिवारिक स्विकर्ति प्राप्त होगी व्यवसाय और परिवार दोनों जगहें तानमेल बना रहेगा जिससे बहतरिन वातावरन रहेगा घर की छोटी मोटी नकारात्मक बातों को नजर अंदाज करें इससे संबंदों में कभी कटूता नहीं आएगी और आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत रहेंगे दोस्तों बात कर लेते हैं जब का वेवसाय केरियर क्या सा रहने वाला है दोस्तों पार्टनर्शिप संबंदित कारों में लाबदाएक आज प्रिस्तितियां बन रही है कारे को विस्तित करने संबंदित योजने भी आज बनेंगी नोकरी पेश व्यक्तियों के कामकाज आज ज़्यादा रहेंगे प्रतिष्ट लोगों से अपने संपरकों को आप और अधिक मजबूत करें उनके दोरा आपके वेवसाय में नए ओर्डर और अनुबंद प्राप हो सकते हैं सरकारी सेवारत व्यक्तियों के ऊपर अतिरिक्त कारे भार रहेगा आप अपनी योग्यता वे काबलियत द्वारा अपने प्रतिष्ठान में कुछ बदलाव लाने की कोशिस करेंगे और उसमें आप सफल भी रहेंगे कुछ नए जन संपर्ग भी आज इस्थाप को आप अधिक ध्यान में रखें जिससे आप बहतरीन निर्न ले पाएं दोस्तो नौकरी में आप अपने काम के प्रति किसी भी प्रकार की लापरबाई ना वरतें वेविसाई गति वीदियों में सुधार आएगा करमचारियों के प्रति आपकी उदारता वे उत्तम वेवा उनकी कारे छमता को और भी अधिक बढ़ाएगा दोस्तो साथी साथ कारे छित्र में आप सभी गति वीदियों को सुचारों रूप से नियंतरित करेंगे अपनी कारे प्रणाली दूसरों के सामने जाहिर ना करें कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकता है नौकरी पेशा व्यक्तियों की उनके उचित काम के लिए तारीफ और साख बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु जादा काम के दवाब की बज़ हो सकती है इसलिए आप सैयमित दिन चरिया रखे इसके लिए दोस्तों आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोज़ान योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपए क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद लाल चंदन लाल गुलाब के फूल तथा रोली को लाल कपड़े में बांद कर भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाकर भगवान बजरंग कश्टो को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशने चल रही हैं समस्त परेशने कांत करेंगे और आपको ऐसा करने से विसेश लाभ प्राप्त होगा दोस्तो भगवान बजरंग बली का अश्रवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्वोक्स में जै ब बजरंग बली अब अश्र लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद